नमस्कार, मैं हूं साक्षी, Bihari news में आपका स्वागत है। वहीं अब खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में textile और leather के क्षेत्र में कारीगरों को सुनहरा मौका। Bihar में एक अप्रैल से लागू होगी बिजली की नई दर। Bihar Police सेवा के कई अधिकारी को मिला promotion. स्कूल के निरीक्षण के दौरान हेडमास्टर पर भड़के kk Pathak. इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में यशस्वी जायसवाल ने जड़ा दोहरा शतक। Bihar Board की परीक्षा में 20 से अधिक फर्जी परीक्षार्थी धराए। Bihar में इंटर की परीक्षा चल रही है। आज परीक्षा का तीसरा दिन है। पहली पाली में फिजिक्स और दूसरी पाली में जियोग्राफी और बिजनेस स्टडीज की परीक्षा निर्धारित है। एग्जाम में Bihar Board की गाइडलाइन का सख्ती से पालन हो रहा है। अभी तक 90 परीक्षार्थी निष्कासित किए जा चुके हैं। पहले दिन इक्यावन परीक्षार्थी पकड़े गए, जबकि दूसरे दिन उनचालीस परीक्षार्थी निष्कासित हुए। वहीं 20 से अधिक फर्जी छात्र धरा चुके हैं। ये दूसरे की जगह बैठकर परीक्षा दे रहे थे। दो पालियों में इंटर की परीक्षा ली जा रही है। इधर देर से पहुंचने के बाद हंगामा करने वाले छात्रों के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। इन छात्रों को BSEB चिन्हित करने की तैयारी में जुटा हुआ है। इसे लेकर जिला प्रशासन ने भी पत्र जारी किया है। Bihar में textile और leather के क्षेत्र में कारीगरों को सुनहरा मौका। Bihar में textile या leather के क्षेत्र में कारीगरों को रोजगार मिलेगा। इनके लिए एक बढ़िया मौका है। Bihar सरकार के उद्योग विभाग की ओर से ये अवसर दिया जा रहा है। राज्य में लग रहे नए उद्योगों को अनुभवी कारीगरों की जरूरत है। biharhaitaiyar.in या फिर Google Play Store से Kushal Shramik App डाउनलोड कर अपनी जानकारी दर्ज कराई जा सकती है। एम्प्लॉयर्स भी अपनी ज़रूरतों को यहां दर्ज करा सकते हैं और कुशल कारीगर को आसानी से काम पर रख सकते हैं। Bihar में एक अप्रैल से लागू होगी बिजली की नई दर। Bihar में एक अप्रैल से बिजली की नई दर लागू होगी। वहीं नई दरों की घोषणा इसी महीने की जाएगी। बिजली कंपनी की ओर से बिल में चार दशमलव तीन नौ प्रतिशत की बढ़ोतरी का प्रस्ताव है। लोगों को महंगाई की मार झेलनी पड़ सकती है। इसका उपभोक्ता, कृषि और उद्योग संघ तीनों की ओर से विरोध हो रहा है। सभी बिजली की दरों में कमी की मांग कर रहे हैं। उद्यमियों का कहना है कि बिजली के रेट में इजाफा होने से उनका नुकसान होगा। कई लोग बिजली बिल में होने वाली बढ़ोतरी का मौखिक और लिखित दोनों ही तौर पर विरोध कर रहे हैं। Bihar Police सेवा के कई अधिकारी को मिला promotion. Bihar Police सेवा के पंद्रह अधिकारियों को राज्य सरकार ने promotion दे दिया है। इसके साथ ही पंद्रह अधिकारी वरीयता के आधार पर अवर पुलिस अधीक्षक यानी कि एएसपी के पद के लिए चुने गए हैं।
सरकार के गृह विभाग ने इसे लेकर अधिसूचना जारी की है। रोहतास से सुरेंद्र कुमार सिंह, पटना से रजनीश कुमार, सोमनाथ प्रसाद, हरियाणा से हरीश शर्मा, कैमूर से दिनेश कुमार पांडे, मुजफ्फरपुर से वंदना, नालंदा से शिवेंद्र कुमार अनुभवी सहित पंद्रह पदाधिकारियों को अपर पुलिस अधीक्षक बनाया गया है। लोन लेकर वापस नहीं करने पर कई स्टूडेंट्स के खिलाफ नीलाम पत्रवाद दायर। Student credit card में लोन लेकर कई छात्रों ने अपनी पढ़ाई को पूरा किया, उसके बाद उन्होंने रुपए वापस नहीं किए। अब कई छात्रों के खिलाफ नीलाम पत्र दायर किया गया है। आपको बता दें कि एक सौ उनचालीस लोगों पर नीलाम पत्र दायर हुआ है। इन लोगों पर एक करोड़ छियालीस लाख चौबीस हजार आठ सौ चौरानवे रुपए बकाया है। छात्र व छात्रा से पढ़ाई के बाद चार प्रतिशत ब्याज लिया जाता है। वहीं सभी छात्रों को छह माह पर शपथ पत्र देना होता है। नीलाम पत्रवाद दायर करने के पहले छात्रों को नोटिस भी भेजा जाता है। पटना में पैसेंजर ट्रेनों के लिए सब स्टेशन का होगा निर्माण। पटना में हार्डिंग पार्क की जमीन पर टर्मिनल और प्लेटफॉर्म का निर्माण होगा। भारतीय रेलवे ने पटना जंक्शन पर भीड़ को देखते हुए ये फैसला लिया है। इससे यात्रियों और यातायात दोनों का ही बोझ कम होगा। जानकारी के अनुसार इसे लेकर राज्य सरकार के आला अधिकारियों और रेलवे के बीच बैठक हुई। उसके बाद अब पटना में भी मुंबई, हावड़ा, चेन्नई की तर्ज पर पैसेंजर ट्रेनों के लिए सब अर्बन स्टेशनों का निर्माण होगा। पैसेंजर ट्रेनों के लिए चार स्टेशनों को बनाने का काम जल्द शुरू होगा। इसके नक्शे को तैयार कर लिया गया है। यहीं से पैसेंजर ट्रेनें खुलेगी। दरभंगा राज के करोड़ों के जेवरात बेचने के मामले में एसआईटी गठित। दरभंगा राज के 108 मंदिरों के 200 करोड़ के जेवरात बेचने के मामले में एसआईटी का गठन हुआ है। पुलिस ने महारानी काम सुंदरी सहित एसबीआई मुख्य शाखा दरभंगा के अधिकारियों से पूछताछ की। बैंक को भी जानकारी देनी होगी कि बैंक से आभूषण का बक्सा घर तक कैसे पहुंच गया, इसके लिए किसने आवेदन दिया। पुलिस कामेश्वर सिंह धार्मिक न्यास के डीड को खंगाल रही है। दरभंगा राज्य के उत्तराधिकारी कपिलेश्वर सिंह ने इस पूरे मामले में सीबीआई जांच की मांग की। इसे लेकर उन्होंने भारत सरकार से आग्रह किया। इसके बाद कई संगठनों ने उनका समर्थन किया है। स्कूल के निरीक्षण के दौरान हेडमास्टर पर भड़के kk Pathak. शिक्षा विभाग में सुधार को लेकर kk Pathak सीमांचल के दौरे पर है। किशनगंज के बाद ये अररिया पहुंचे। यहां प्राथमिक विद्यालय धुरगांव में निरीक्षण के दौरान ये हेडमास्टर पर भड़क गए।
स्कूल के मैदान में बने पक्की सड़क को देखकर kk Pathak ने कहा कि खेलने के दौरान बच्चों को इससे चोट लग सकती है। अपर मुख्य सचिव ने बच्चों की पढ़ाई की भी जानकारी ली। इन्होंने पूरे स्कूल का जायजा लिया। स्कूल के प्रिंसिपल को साफ सफाई को लेकर भी इन्होंने उचित दिशा निर्देश दिए हैं। Bihar में कई ट्रेनों के रूट में बदलाव। Bihar में तेजी से रेल का विकास कार्य हो रहा है। समस्तीपुर मंडल के दरभंगा सीतामढ़ी रेलखंड के शीशो स्टेशन पर एनआई कार्य की वजह से यहां से गुजरने वाली ट्रेनों के रूट में बदलाव हुआ। तीन फरवरी को कोलकाता सीतामढ़ी एक्सप्रेस समस्तीपुर और मुजफ्फरपुर के रास्ते चलेगी। हैदराबाद रक्सौल एक्सप्रेस बदले हुए रास्ते समस्तीपुर मुजफ्फरपुर सीतामढ़ी से चलेगी। दो, तीन, पाँच, छह और फिर सात फरवरी को New Delhi Dibrugarh Rajdhani express new Bongaigaon junction Goalpara town Kamakhya के रास्ते चलेगी। अगरतला रानी कमलापति स्पेशल बंगाईगांव के रास्ते चलाई जाएगी। Bihar में नई सरकार के गठन के बाद हटाए गए सभी जिलों के प्रभारी मंत्री। Bihar में नई सरकार की गठन के बाद CM Nitish Kumar action mode में नजर आ रहे हैं। मुख्यमंत्री ने सभी जिलों के प्रभारी मंत्री को हटा दिया है। उसके बाद नई सिरे से मंत्री बनाए जाएंगे। महागठबंधन की सरकार में गठित 20 सूत्री समितियों को भी भंग कर दिया गया। उसके बाद अब सभी 38 जिलों में कोई प्रभारी मंत्री नहीं रह गया है। बताया जाता है कि महज तीन महीने में ये कमेटी खत्म हो गई। उसके बाद अब इसमें भाजपा नेताओं को जगह मिलेगी। पटना जिले का अध्यक्ष पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव को बनाया गया था। नालंदा जिले के 20 सूत्रीय कमेटी के अध्यक्ष वित्त मंत्री विजय चौधरी थे। सम्राट चौधरी ने लालकृष्ण आडवाणी को भारत रत्न देने पर दी प्रतिक्रिया। केंद्र की मोदी सरकार ने भाजपा के कद्दावर नेता लालकृष्ण आडवाणी को भारत रत्न देने की घोषणा की है। खुद प्रधानमंत्री मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया और उन्होंने ये जानकारी दी है। पीएम ने लालकृष्ण आडवाणी को इसके लिए बधाई दी और उन्होंने कहा कि ये देश के सबसे सम्मानित नेताओं में से एक है। आपको बता दें कि आडवाणी साल 2009 के चुनाव में पीएम पद के उम्मीदवार थे। ये भारत के उप प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। इधर लालकृष्ण आडवाणी को भारत रत्न दिए जाने पर Bihar के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने खुशी जाहिर की। गिरिराज सिंह के अलावा अन्य भाजपा नेताओं ने भी लालकृष्ण आडवाणी को शुभकामनाएं दी है।
Lalu Yadav से कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने की मुलाकात। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने Lalu Yadav से मुलाकात की है। शनिवार को ये राबड़ी आवास पहुंचे। यहां इन दोनों के बीच करीब आधे घंटे तक बातचीत हुई। संभावना जताई जा रही है कि राज्यसभा चुनाव को लेकर दोनों के नेताओं के बीच बातचीत हुई है। वहीं विपक्षी दलों के बीच सीटों का बंटवारा होना है, फिलहाल ये नहीं हुआ है। वहीं दिल्ली में कांग्रेस की अहम बैठक होनी है, इसके लिए कांग्रेस के नेता दिल्ली रवाना होंगे। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ ये मुलाकात करेंगे। प्रशांत किशोर का बयान, Bihar में परिवारवाद लोकतंत्र को कर रहा खोखला। प्रशांत किशोर ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि परिवारवाद देश और Bihar में लोकतंत्र को खोखला कर रहा है। आज इससे कोई पार्टी अछूती नहीं है। ऐसा नहीं है कि यह आरजेडी में हो रहा है या फिर कांग्रेस में हो रहा है। आप भाजपा को देख ले, मौजूदा उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी के पिताजी कांग्रेस में विधायक और मंत्री थे। उसके बाद लालू का दौर आया, फिर जीतन राम मांझी का दौर आया। जिस पार्टी का भी दौर होता है उसी परिवार के लोग वहां घुस जाते हैं। इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में यशस्वी जायसवाल ने जरा दोहरा शतक। इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में यशस्वी जायसवाल ने दोहरा शतक जड़ा है। विशाखापट्टनम में इन्होंने 227 गेंदों में 200 रन पूरे कर लिए। इस मैच में इन्होंने 19 चौके और 7 छक्के लगाए। यशस्वी के बारे में बता दें कि इन्होंने साल 2023 में वेस्टइंडीज के खिलाफ डेब्यू किया। इसमें इन्होंने 171 रन बनाया था। वहीं इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे मैच में 200 रन बनाकर इन्होंने टेस्ट के करियर में 600 रन पूरे किए। इस दौरान इन्होंने दो शतक और दो अर्धशतक अपने नाम कर लिया है। बीते दिन हमारी ओर से पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है अमरेंद्र कुमार, रजनीत मिश्रा, मंजय कुमार, राजकिशोर महतो, नितेश कुमार कनौजिया, मोहम्मद शकील हुसैन, रवि कुमार राम, अरुण कुमार सिन्हा, सिकेंद्र कुमार, रोहित कुमार, कुमार सिंह बादल, वेद प्रकाश सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, आपके अनुसार Bihar में बिजली की नई दर लागू होनी चाहिए या फिर नहीं? आप हमें अपना जवाब हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप YouTube से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप Facebook से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।